हाँ जी बच्चों, तो अब इंतजार खत्म। बहुत सारे बच्चों को समस्या थी, बहुत सारे बच्चों के मैसेज थे कि मेरी न्यू क्लासेस जो कि न्यू स्कीम है, जो कि रेगुलर क्लास है, वो कब आएगी। रेगुलर क्लास न्यू स्कीम के तहत जिन बच्चों का अटेम्प्ट मई 24 या उसके बाद, उसके बाद कभी भी जब तक, उन लोगों के लिए बैच अनाउंसमेंट है। याद रखना, एक अच्छी बात यह है कि गूगल ड्राइव, पेन ड्राइव के अलावा वो तो चलती ही थी, उसके अलावा एक नया कॉन्सेप्ट है, आप भी जानते हो, जिसका नाम है लाइव एट होम। इसका मतलब यार जब मैं यहाँ पढ़ाऊंगा आपको तो उस टाइमिंग पे आप मुझे लाइव भी देख सकते हो, सॉफ्टवेयर के थ्रू आपको मिल जाएगा वो कंटेंट ब्राउजर जो भी होगा। तो उसमें डबल फायदे, एक तो आप उस समय भी क्लास देख सकते हो और फिर व्यूज तो जितने मिल रहे हैं आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। अगर आप रजिस्ट्रेशन करवाते हो तो टाइमिंग जो रहेगी क्लास की, और, और ज्यादा मुझे लाइव एट होम समझाने की जरूरत नहीं है, CA Final में सब आपको सब पता है। जो टाइमिंग रहेगी वो रहेगी सुबह 7 से 9, 2 घंटे की क्लासेस होगी और डेली होगी। कोशिश करेंगे संडे को भी लेने की, 2 घंटे की क्लासेस होगी। कौन सी डेट से स्टार्ट है सर? 17 अप्रैल से स्टार्ट है और करीब 210 से 220 घंटे की क्लासेस होगी। 220 घंटे मैं मान के चल रहा हूं, उससे ज्यादा नहीं जाने दूंगा, 220 घंटे। सर क्वेश्चंस, क्योंकि न्यू मटेरियल तो आया नहीं, क्वेश्चंस कहां से उठाओ? क्वेश्चंस हमारी ओल्ड बुक से ही रहेगी, जो बुक्स हमारा चल रहा है वही हम फॉलो करेंगे, क्योंकि हमको ऐसा, हमको क्या सभी को मालूम है उसमें जो है वो चेंजेस नहीं होने वाला। हाँ, पर अगर डेरिवेटिव में कुछ नए क्वेश्चंस आ जाते हैं, जो कर रहा है वो तो करना ही है, पर उसमें भी जैसे एग्जाम ओरिएंटेड में बैच में मैं बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स नहीं करवाता हूं क्योंकि मुझे ऐसा लगता है वो बाहर के, लेकिन यहां तो देखना पड़ेगा आपको, ठीक है। दूसरी बात, उसमें एग्जाम ओरिएंटेड बैच में मैं एडवांस लेवल कॉन्सेप्ट करके डाल देता हूं, यहां हमको देखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये रेगुलर क्लास है, एग्जाम्पल्स वगैरह कॉन्सेप्ट्स वगैरह मुझे इसमें लिखवाना, अंतर बस इतना आएगा, यहाँ कॉन्सेप्ट्स में समझाऊंगा, डिटेल में समझाऊंगा, फॉर्मूले का डेरिवेशन समझाऊंगा, सब कुछ समझाऊंगा और लिखवाऊंगा भी कॉन्सेप्ट्स। बुक्स मैं फिर से बोल रहा हूं, बुक्स अभी 3 बुक्स मिलेगी आपको, तीनों बुक्स वही रहेगी जो हमारी पहले से चल रही है, पर जैसे न्यू स्कीम आती है एक बुक और आएगी आपके यहाँ जिसमें नया चैप्टर होगा, तो वो डेरिवेटिव में कोई क्वेश्चन होगा तो वो, फॉरेक्स में कुछ नया क्वेश्चन आएंगे तो वो, विथ कुछ कुछ नया कॉन्सेप्ट आएगा तो वो, वो सारी चीजें एक चौथी बुक्स में रहेगी, फोर्थ बुक्स, ठीक है।
पेशेंस चाहिए। कितनी क्लासेस लगेगी करीब करीब? सर 100 से 110 क्लासेस लगेगी, मतलब साढ़े तीन महीने का कोर्स है। अगर पेशेंस है तो करना, पेशेंस चाहिए, ठीक है। आ, मैं वैसे अनाउंसमेंट करने के चक्कर में नहीं था, अनाउंसमेंट इसलिए किया पहले से क्योंकि यार जब आप 17 तारीख को सुबह 7 से 9 मेरे सामने आओ तो आपके पास बुक्स पहले से हो। तो जो ऐसे स्टूडेंट हैं जो इच्छुक है, जिनका अटेम्प्ट मई 24 या उसके बाद से है और वो रेगुलर क्लास लेना चाहते हैं, तो डेली 2 घंटे की क्लासेस होगी। और जो लाइव लेना चाहते हैं तो उन्हें अभी से वो रजिस्ट्रेशन करवा लेते लोगे। अगर रजिस्ट्रेशन करवा लोगे तो एक फायदा कि बुक्स आपके हाथ में रहेगी जब मैं पढ़ाने जाऊंगा 17 अप्रैल को, ठीक है जी, ठीक है। इसके अलावा 2 व्यूज वैलिडिटी 2 इयर्स, या वैलिडिटी वैसे भी हम बढ़ा देते तो इसमें आपको, आप भी जानते हो वैलिडिटी हम बढ़ा देते तो कोई समस्या नहीं आने वाली। 2 व्यूज उसके अलावा जो आप देखोगे लाइव, अगर जो लाइव लेना चाहते हैं, जो गूगल ड्राइव पेन ड्राइव है उनके लिए तो कोई दिक्कत ही नहीं, वो तो कभी भी ऑर्डर कर सकते हैं 17 तारीख के बाद। पर जो लाइव देखना चाहते हैं वो लाइव तो देख ही सकते हैं, और 2 व्यूज उनको अलग से मिलेगा ही मिलेगा, 2 तो मिलेगा ही मिलेगा, बस लाइव देखने का ये एक फायदा हो जाएगा आपको। बाकी और कोई समस्या आपको आएगी नहीं। प्राइस के विषय में मैं बोलना नहीं चाहता। ये देखो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर लेना अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो। ये 2 नंबर दिया मिटा दूं तो आपको दिख नहीं होगा, इन दोनों में से किसी भी एक नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है जी। तो रेगुलर क्लास हमारी स्टार्ट हो रही है मई 24 और उसके बाद गूगल ड्राइव पेन ड्राइव भी अवेलेबल हो जाएगी। सत-, पेन ड्राइव तो नहीं हो पाएगी, आप भी जानते हो, गूगल ड्राइव अवेलेबल हो जाएगी 17 अप्रैल के बाद। तो जिन लोगों को फेस टू लाइव करना है वो अभी से, अ, बात कर लीजिए मेरे मैनेजमेंट से, तो वो आपको बता देंगे कि क्या प्रोसेस होगा। आपके पास बुक्स पहुंच जानी चाहिए। Thank you so much, bye bye.